नमस्कार किसान भाईयों, देशी मुर्गी पालन में आप सभी का स्वागत है देशी मुर्गी पालन में फीडिंग से जुड़े मतोपूर्ण वीडियो हम आपके लिए लेके आते है और आज ऐसा ही एक वीडियो हम आपके लिए लेके आया है और इस वीडियो में हम बाच्चित करेंगे देशी मुर्गियों के लिए हैड्रोफोनिक फीड है तो यह किस तरह फाइदे मंद है, किस तरह देना है, हैड्रोफोनिक फीड अपने घर पर ही किस तरह बनाना है इसके बारे में विस्तार पूर्वक हम बाच्चित करेंगे देशी मुर्गी पालन जो लोग छोटे पैमाने पर कर रहे है इनके लिए यह पर्योग काफी फाइदे मंद है छोटे पैमाने पर याने जिन लोगों के पास 100 से लेके 500 तक मुर्गियां है और छोटे पैमाने पर याने पर देशी मुर्गी पालन कर रहे है उन किसान भाईयों के लिए हैडरोफोनिक फीड जो है यह गर्मियों में बहुत फाइदे मन साबित होता है गर्मियों में हम इसलिए बोल रहे है क्योंकि बहुत बार हम देखते है कि गर्मियों में पानी की मात्रा जो देशी मुर्गियों को मिलनी चाहिए वो बहुत बार मिलती नहीं है तो इस वज़े से हैडरोफोनिक फीड अगर हम गर्मियों में अपने घर परी शेड़ परी तयार करते हैं और वह हमारे मुर्गियों को देते हैं तो इससे क्या लाव हमारे मुर्गियों को होगा ये भी हम इसमें देखेंगे तो सबसे पहले हम जानते हैं कि हाडरोफोनिक फीड होता क्या है किस तर बनाना है Campus तो Hydro Alberta Fruit यानओ अब सरत करों है हमारे पास मक्का जैसा बहुत सारे grain हमारे पास रहते है खास करके मक्के से हम इसलिए बनाते है यहें यहां तयार होता है तो इसकी प्रोसीजर अगर देखी जयाए तो आप जो यहाँ पर जिस ट्रे में हमने प्लास्टिक के यह बनाया है इस तरह के प्लास्टिक ट्रे एजीली मार्केट में अवेलेबल होते हैं तो आपको मक्का जो है इसका मक्की की सीड जो है यहाँ आपको 12 गंटे तक भिगो के रखनी है और 12 गंटे पानी में भिगोने के बाद इसको आपको कौटन के कपड़े में 12 गंटे तक दीला रखना है तो ऐसे 24 गंटे में इसको स्प्रॉट निकलते हैं तो यह स्प्रॉट निकलने के बाद आप जो यहाँ पे ट्रे देख रहे हैं इस ट्रे में आपको यह पूरा सीड, स्प्राउट आया हुआ सीड इसमें रखना है और इस पर पानी छिड़कते रहना है दिन बर तो ऐसे अगर हम 7-8 दिन तक इसके ओपर पानी छिड़कते है और यह मुर्गियों को खिलाते हैं तो हर्डरोफोनिक फीड हम इसको बोलेंगे तो यहाँ देने की जरूरत क्यूं है और गर्मियों में ही यहाँ क्यूं बनाना है और गर्मियों में क्यूं देना है बहुत सारे किसान नों ने हमें पूछा था किसर यह हर मोसम में दे सकते हैं हर मोसम में दे सकते हैं लेकिन गर्मियों में इसका सबसे बड़ा फायदा होता है क्योंकि गर्मियों में हमने देखा है कि मुर्गियों को बहुत बार हम पानी रखना भूझ जाते हैं तो ऐसे समय में पानी न होने की वज़े से भी बहुत बार आमारे मुर्गियों का वेट जो है वह कम होता है और ऐसा continuous अगर गर्मी में पानी कम मिलता है मुर्गियों को तो बीमारी आने के भी chances रहते है तो यह सब न हो इसलिए हम अगर डेली ऐसे एक दो ट्रे आमारे पास इ ले सकते हैं ऐसे कोई मात्रा फिक्स नहीं है इसकी क्योंकि आप इनके सामने रखना आपको और उनको जितना खाना है उतना ही मुर्गियां जो है बड़े चाव से इसको खाती है लेकिन यह खिलाने से फाइदा यह मिलेगा कि देशी मुर्गियों को हैड्रोपोनिक फीड स तकरीबन 90% के उपर जो है हाइडरोपोनिक में पानी के मात्रा होती है तो यह पानी जो है हाइडरोपोनिक फीड से हमारे मुर्गियों को मिलेगा उसी तरह इसमें प्रोटीन के मात्रा रहती है उसी तरह कुछ विटैमिन से यह भी इसमें अवेलेबल होते है तो इस तरह क चीजे हमें हाइड्रोपोनिक फीड से हमारे देशी मुर्व को मिलती है तो अपने घर पर ही आप इस तरह का हाइड्रोपोनिक फीड बनाई है और मुझे से मैंने बॉला कि मक्खी की सीड जो है मेज्स या मक्खी की सीड हमारे घर पर ईजी ले अविलेबल होती है तो इसको भीगा कर हम इसे बना सकते और हमारे देशी मुर्ग खिलाते समय यह ध्यान रखना है कि आपको सुबह 9-10 बजे से लेके शाम को 6 बजे तक यानि डे टाइम में आपको यह फीड देना है क्योंकि इसी टाइम ज्यादा से ज्यादा गर्मी जो है हमें देखने मिलती ह है और गर्मियों में यह है रोपोनिक फीड बड़े चाओं से हमारी मुर्गियां खाती है तो आज हम यह आप मैं यह है तो